दोस्तों fighter jets किसी भी देश की air force की backbone माने जाते हैं जो कि हवाई combat के साथ साथ ground forces को हवाई सुरक्षा दे सकते हैं, दुश्मन के air defense में सेंध लगा कर उनकी सीमा के अंदर जाकर भी हवाई हमले कर सकते हैं और भी कई प्रकार के missions को अंजाम देने की काबिलियत रखने वाले इन fighter jets को multi roll jets भी कहा जाता है, जैसे जैसे दुनिया में तकनीक और देशों के बीच विवाद बढ़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे कई देशों ने अपनी defense पर खर्च करने की रफतार बढ़ा दी है, और अब हर एक देश एक से बढ़कर एक advance तकनीक से less घातक हावाई हत्यार बन तक माने चाते हैं, जिनके सुपरसोनिक रफतार दुश्मन की रडार्स को चगमा देने की stealth चमता और पलक जपकते ही अपने targets को नस्ते नाबूत करते हुई बच कर निकलने जैसी और भी कई खूबियां होती हैं, फिलहाल दुनिया में केवल अमेरिका, रश्या और चाइन की समापती तक अपने अपने फिफ्ट जनरेशन फाइटर जेट्स बनाने में काम्याब हो जाएंगे, इसे वीडियो में हम इन सभी देशों के इन बेहद एडवांस और खतरनाक फाइटर जेट्स की जानकारी देखने वाले हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पह करते हुए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, अब शेलिए शुरू करते हैं नमबर वन से, नमबर वन पर है अमेरिका की लॉख हीड मार्टिन द्वारा मेड एफ ट्वंटी टू रैप्टर, ये एक सिंगल सीट, ट्विन इंजन, ओल वेदर, दुनिया का सब से रहेंगा फाइटर जेट है, जिसके चलते अमेरिका भी इसकी आगे बनने वाली यूनिट्स को कैंसल कर चुका है, इसके कुछ प्रमुख खूबियां देखें, तो इसकी लंबाई 18.9 मीटर है, एम्टी यानि खाली वजन, 19,700 किलोग्राम से भी ज्यादा का है, और ये प्लांट में इसमें इस्तमाल किया गया है, दो प्रेट एंड विटनी के F-119PW-100 आफ्टर बर्निंग टर्बो फें इंजन्स का, जो कि इसे 116 किलो न्यूटॉंस का ड्राइ थरष्ट और अधिक्तम 156 किलो न्यूटॉंस का आफ्टर बर्निंग थरष्ट प्रोवाइड क कॉमबेट मिशन्स को अंजाम दे के लौट सकता है, सर्विस सीलिंग में ये 20,000 मीटर की उंचाई तक ऑपरेट कर सकता है, इसके बाद दूसरे इस्थान पर है लॉक्हीड मार्टिन का ही F-35 लाइटनिंग 2, जो कि अमेरिकन एरफोर्स द्वारा सबसे ज़दा इस्तमाल क किया जाने वाला, सिंगल इंजिन, सिंगल सीट, औल वेदर, स्टेल्द, फाइटर जेट है, इसके कुछ प्रमुख खूबियां देखें, तो इसकी लंबाई 15.7 मीटर है, एम्टी वेट 13,290 किलोग्राम बताया जाता है, मैक्जिमम टेक ओफ वेट 31,700 किलोग्राम से भी ज्यादा का है, यह अपने साथ 8,000 किलोग्राम तक का पेलोड केरी कर सकता है, पावर प्लांट के लिए इसमें समाल किया गया है, एक प्रेट एंड विटनी के F-135 PW-100 आफ्टर बर्निंग टर्बो फैन इंजिन का, जो कि इसे 125 किलो न्यूटोंस का ड्राइ थ्रस्ट और म और सर्विस सिलिंग 15,000 मीटर बताई चाती है, इसके बाद तीसरे इस्थान पर है रुशियन सुखोई सू 57 स्टैल्द फाइटर जेट, यह एक सुपर मन्यूवरबल फिफ्ट जनरेशन फाइटर जेट है, जो कि एर कॉमबैट, ग्राउंड अटेक या मेरिटाइम स्ट्र के विट के साथ टेक आफ कर सकता है, यह अपने साथ 6,000 किलोग्राम तक का वेपन पेलोड भी कैरी कर सकता है, पावर के लिए इसमें इस्तमाल किया गया है दो सैटर्न एल-41-F1 आफ्टर बर्निंग टर्बो फैन इंजिन्स का, जो कि इसे 142 किलो न्यूटोंस का ड्राइ और करीबन 147 किलो न्यूटोंस का आफ्टर बर्निंग टर्ष्ट प्रोवाइड करते हैं, इसकी परफॉर्मेंस देखें तो यह मैक्सिमम 2135 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ्तार पकड़ सकता है, कॉमबे ट्रेंज 1500 किलो मीटर है, वहें इसकी सर्विस सीलिंग 20,000 मीटर तक है, इसके बाद चौथे इस्तान पर है पीपल्स रिपब्लिक ओफ चाइना की चैंगडू एरोस्पेस कॉर्पोरिशन का जे 20 माइटी ड्रेगन, ये एक सिंगल सीट ट्विन इंजिन आल वेदर स्टेल्ड मल्टी रोल जेट है, जो कि एर सुपीरियोरिटी और 20,000 किलोग्राम बताए जाता है, ये अपने साथ अधिक्तम 11,000 किलोग्राम तक का वेपन पेलोड भी केरी कर सकता है, पावर के लिए इसमें इस्तमाल किये गए हैं दो शन्यांग WS-10C आफ्टर बर्निंग टर्बो फेंस इंजिन्स का, जो कि इसे 86 किलो न्यूटों का ड् गंटा बताई जाती है, कॉमबेट रेंज 2,000 किलो मीटर तक है, इसके सर्विस सीलिंग 20,000 मीटर तक बताई जाती है, दोस्तों फिलाल F-22, F-35, Su-57 और J-20 ये चारों ही ऑपरेशनल 5th जनरेशन स्टेल्द फाइटर जेट्स हैं, इनके लावा बाकि जेट्स डिवलपमें में हैं, जिसमें नमबर 5 पर है, भारती एरोनॉटिकल डिवलपमेंट एजेंसी वा डियाइडियो द्वारा विक्सित किया जाने वाला एडवांस मीडियम कॉमबेट एरक्राफ्ट, ये एक 5th जनरेशन स्टेल्द तकनीक से योगतर, सिंगल सीट, ट्विन इंजन, मल्टी जेट होगा, तेजस के निर्माता हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा ही इसका निर्मान किया जाएगा, और ये साल 2024 में अपना पहला प्रोटोटाइप बनाकर तैयार करने वाले हैं, इसकी कुछ संभावित खूबियां देखें, तो इसकी लंबाई 17.6 मी लोड केरी कर पाएगा, पावर के लिए इसमें इस्तमाल किया जाएगा दो मोडिफाइड जनरल एलेक्ट्रिक के F414 आफ्टर बर्निंग टर्बो फैन्स इंजिन का, जो कि इसे 58 किलो न्यूटॉंस का ड्राइ थ्रस्ट और 98 किलो न्यूटॉंस का आफ्टर बर्निंग थ् से उड़ पाएगा, कॉमबेट रेंज इसकी 1620 किलो मीटर तक होगी, वहीं ये 20,000 मीटर की मैक्सिमम उचाई तक ऑपरेट कर पाएगा, ये साल 2032 तक ही इंडियन एर फोर्स को मिलेगा, इसलिए हिसे के अवल फिफ्ट नहीं बलकि 5.5 या करीबन 6 जनरेशन तकनीक से भी किया जा सकता है, इसके बाद नमबर 6 पर है रोशिया का अपकमिंग सुखोई सु 75 चेकमेट लाइट स्टेल्ड मल्टी रोल जेट, ये एक सिंगल इंजिन फाइटर जेट होगा, जिसे रोशिया मैनली एक्सपोर्ट करने के लिए तयार कर रहा है, इसके कुछ संभावित देखें तो इसकी लंबाई 17.5 मीटर होगी, इसके एमटी वेट की जानकरी फिलाल पब्लिक ली अवेलबल नहीं है, लेकिन इसका मैक्सिमम टेक ओफ वेट 20,000 किलोग्राम तक बताया जा रहा है, ये अदिक्तम 7,000 किलोग्राम तक का वेपन पे लोड केरी कर पाएगा, इ होने की संभावना है, रुशिया इसे भारत, वियतनाम, अर्जेंटीना वा कुछ अरब देशों को भी बेचने के लिए तयार कर रहा है, इसके बाद नमबर 7 पर है तुरकिश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज का टी एफ एक्स फिफ्ट जनरेशन स्टेल्ड मल्टी रोल जेट जो कि एक ट्विन इंजन फाइटर जेट होगा और साल 2025 से 2030 तक ही पूरी तरह बनकर तयार हो पाएगा, इसके कुछ संभावित खूबियां देखें, तो इसकी लंबाई 19 मीटर तक होगी, इसका एंप्टी वेट 14,150 किलोग्राम बताया जरहा है, मैक्सिमम टेक ओफ वेट 27 24,200 किलोग्राम तक होगा, इसकी संभावित परफॉर्मेंस की बात करें तो ये 2400 किलोमीटर की अधिक्तम रफ्तार से उड़ पाएगा, इसकी कॉमबेट रेंज 1100 किलोमीटर तक होगी, सर्विस सीलिंग 20,000 मीटर तक होने की संभावना है, इसमें तुर्की अमेरिका वा अन्य देशों के साथ-साथ, पाकिस्तान की भी मदद लेने वाला है, इसके बात नमबर 8 पर है चाइनीज शन्यांग FC-31, फाइटर जेट, जो कि लंबे समय से डेवलपमेंटल स्टेज में ही है, और अमेरिका का मानना है कि ये 5th जनरेशन की बजाए, हमारे 4th जनरेशन फ खूबियां देखें, तो इसकी लंबाई 17.3 मीटर होगी, एमची वेट 15,000 किलोग्राम तक होगा, मैक्जिमम टेक ओफ वेट 28,000 किलोग्राम तक होने की संभावना है, ये अपने साथ 8,000 किलोग्राम तक का पेलोड केरी कर पाएगा, इसकी परफॉर्मेंस की बात करें तो साथ कोरिया वा इंडोनेशिया द्वारा मिलकर डेवलाप किया जाने वाला के ए आई के एफ 21 मल्टी रोल फाइटर जेट, हालाकि इसमें इंटरनल वेपन सिस्टम फिलाल नहीं है, जो कि एक स्टेल्थ फाइटर जेट में होना चाहिए, हालाकि इसे आगे डेवलाप किया सकता है, और साथ ही अपने साथ 7700 किलोग्राम का वेपन पेलोड केरी कर पाएगा, परफॉर्मेंस में ये 2000 किलो मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ओड़ पाएगा, इसकी कॉमबेट रेंज 8500 किलो मीटर उताई जाती है, सर्विस सीलिंग करीबन 20,000 मीटर तक होगी, दो को डेवलाप कर रहा है, लेकिन जापान 5th जनरेशन जेट की बजाए, अपने 6th जनरेशन फाइटर जेट में इसकी तकनीक का इस्तमाल करेगा, फिलाल वीडियो में दीगे जानकरी पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेर करती हुए, चैनल को सबस्क्राइब करना ना कोड़ उनरेशन उनरेशन ट improvements के नहें एकिन जाए, खंग setzt ऑानकरी झाले करती हगा, अवें सिर्गु सेंड़क्भ जनरेशन वानरेशन छिलाप, घास कनुलाइब करतो ये कि तो सनेटियों के खंगभ, झेंकर शेरन भी में।